हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं भोजपुरी इंडस्ट्री के एक ऐसी सुपरस्टार अभिनेत्री सह गायिका के बारे में जिन्होंने अपने टैलेंट के दम पे अपना एक अलग नाम और पहचान बनाया है। जी हाँ दोस्तों, हम बताने वाले हैं भोजपुरी की लेडी सिंघम akshara singh के बारे में। अगर आप akshara singh को नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि भोजपुरी जगत की सुपरस्टार अभिनेत्री के साथ साथ सुपरस्टार गायिका भी हैं, जिनका गाना 100-100 मिलियन व्यूज तो क्रॉस करता है। और akshara singh इन दिनों बिग बॉस के घरों में दिख रही हैं और बिग बॉस में भी इनका जलवा देखने को मिल रहा है और बहुत ही अच्छी तरीके से बिग बॉस को खेल रही हैं। हालांकि akshara singh का नाम हमेशा ना किसी न किसी हीरो के साथ विवादों में रहता है। तो चलिए अब जानते हैं akshara singh के बारे में और गहराई से, और जानेंगे इनके फिल्म, स्टेज शो और गाने की फी कितना लेती हैं। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो अभिनेत्री akshara singh का जन्म 30 अगस्त 1993 ईस्वी को पटना बिहार में हुआ था और अभी akshara singh 28 साल की हो चुकी हैं। akshara singh के पिता के नाम विपिन सिंह और माता का नाम नीलिमा सिंह है। और आपको बता दें कि akshara singh के माता और पिता भी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। akshara singh की माता नीलिमा सिंह तो आज भी भोजपुरी फिल्म में निगेटिव रोल में या मां की रोल में दिखाई देती हैं। अब akshara singh के एजुकेशन यानी कि पढ़ाई की बात करें तो akshara singh ने ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई की है। akshara singh के फिल्मी करियर की बात करें तो akshara singh ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत साल 2011 में भोजपुरी फिल्म प्राण जाए पर वचन न जाए से की थी, जिसके हीरो थे रवि किशन। और यह फिल्म akshara singh के लिए बहुत लकी साबित हुई और इस फिल्म ने akshara singh को भोजपुरी सिनेमा की सुर्खियों में ला दिया। और इसके बाद akshara singh ने सौगंध गंगा मैया की फिल्म में नजर आई। और इसके बाद साल 2013 में akshara singh कई फिल्मों में नजर आई, जिनमें से उनके कुछ प्रमुख फिल्मों का नाम है दिलेर, ए बलमा बिहार वाला और हम हैं बाके बिहारी।
इन फिल्मों के सफलता के बाद akshara singh ने अब तक दर्जनों फिल्में कर चुकी हैं। akshara singh का सबसे बड़ा फिल्म पावर स्टार पवन सिंह के साथ सत्या है। तो आपको फिर से बता दें कि akshara singh का जीवन का सबसे बड़ा फिल्म है सत्या, जिसमें पावर स्टार पवन सिंह के साथ akshara singh ने काम किया है। akshara singh की गायकी करियर की बात करें तो akshara singh ने गायकी की शुरुआत साल 2016 में पवन सिंह के सावन के एल्बम से किया था। गाने का नाम था दिल बोले बम बम, जिसके बाद akshara singh ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और अब तक कई ब्लॉकबस्टर गाने गा चुकी हैं, जिनमें इनके सबसे बड़े गाने का नाम है इधर आने का नहीं। इस गाने को 319 मिलियन प्लस व्यूज मिल चुके हैं। अब akshara singh की फी की बात करें तो akshara singh एक फिल्म करने के लिए लगभग 10 से 15 लाख तक लेती हैं, जबकि एक स्टोर शो के लिए 2 से 3 लाख रुपया लेती हैं और वही एक एल्बम सॉन्ग गाने के लिए लगभग 1 से 1.5 लाख तक चार्ज करती हैं। akshara singh की शादी की बात करें तो akshara singh ने अभी तक शादी नहीं किया है। हालांकि इनके शादी के चर्चे पावर स्टार पवन सिंह के साथ चल रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और पवन सिंह ने ज्योति सिंह के साथ शादी कर लिया और akshara singh पवन सिंह में ब्रेकअप हो गया, जिसके बाद akshara singh और पवन सिंह का विवाद देखने को मिला था और akshara singh ने पावर स्टार पवन सिंह पर कई सारे आरोप भी लगाए थे। इन दोनों के बीच विवाद इतना ज़्यादा हो गया था कि ये दोनों आज भी एक साथ किसी फिल्म में काम करते नज़र नहीं आए हैं और शायद आगे भी ये दोनों एक साथ काम नहीं करने वाले हैं। akshara singh की पवन सिंह से विवाद होने के बाद काफ़ी दिनों बाद अब खेसारी लाल यादव के काफ़ी क्लोज हो चुकी हैं और अब खेसारी लाल यादव और akshara singh के साथ कई सारे एल्बम सॉन्ग और फिल्में आने वाले हैं, जिनके कुछ फिल्मों का शूटिंग भी स्टार्ट हो चुका है। और आपको बता दें कि पवन सिंह और akshara singh की जोड़ी को दर्शकों ने सबसे ज़्यादा पसंद किया था, लेकिन ये जोड़ी अब आप सभी को नहीं देखने को मिलेगी। अब akshara singh की जोड़ी खेसारी लाल यादव के साथ फिल्मों में देखने को आप सभी को बहुत जल्द मिलने वाली है। तो ये था सुपरस्टार अभिनेत्री और गायिका akshara singh का जीवन परिचय। और आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।
और आप अगले वीडियो में किस हीरो या हीरोइन का बायोग्राफी वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। मैं अपने अगले वीडियो में उस हीरो या हीरोइन का बायोग्राफी वीडियो बनाकर लाऊंगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। धन्यवाद।